विज़दर्श्मी के मौके पर नाथपुर में आरेसेस के स्वयम सेवकों ने पत संचलन के अलाल कृष्णाडवानी, नितन गटकरी और सीम फर्नवीज भी मौनित रही है आरेसेस प्रमुक मोहन भागवत ने कहा कश्मीर समस्या का जल्दी समाधान हो सकता है हालाद बदलने के लिए खानून बदलना पड़े तो बदलना चाहिए मोहन भागवत ने कहा सरकार ने कश्मीर में सेना और पुलिस को पूरी छूट दी देश विरोधी ताकतों की आर्थिक कमर तूट कई है मोहन भागवत ने कहा पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा लेकिन जम्मू कश्मीर भारत का अभिन हिस्सा था और रहेगा मोहन भागवत का पश्चिमंगाल सरकार और केरल सरकार पर निशाना कहा दोनों राज्यों में जिहादी ताकते मदबूत हो रही है सरकार इन ताकतों को रोक नहीं रही है भागवत ने कहा दोनों राज्यों की सरकार का रुख देश विरोधी ताकतों को रोकने में उदासीन रहा बांगलादेश सीमा से भी खुले आम गो तसकरी हो रही है मोहन भागवत ने रुहेंगिया मुसल्मानों का भी मुद्दा उठाया कहां उन्हें शरण देने से देश की सुरक्षा को खत्रा होगा इनके संबंद आतंकियों से हैं और इसके सबूत भी मिले है मोहन भागवत ने कहा 70 साल में पहली बार दुनिया को लग रहा है कि भारत कुछ कर रहा है भारत प्रगती करता है तो दुनिया उससे जुरती है संग प्रमुक ने कहा सारी दुनिया में भारत का सम्मान बढ़ा है भारत के मामले जिन में दखल से पहले दुनिया के देश दस बार सोचते हैं देश के आर्फिक खालात पर भी बोले मोहन भागवत कहा विकास का मतलब आखरी व्यक्ति तक उसका फायदा पहुँचना अमीर और अमीर हो जाए ये सही नहीं है मुंबई हादसे पर RSS प्रमोख मोहन भागवत ने दुख जताया कहा हादसे में मरने वालों के परिवार के साथ मेरी संथ बेतना है RSS को PM मूदी की बधाई ट्वीट कर स्वयम सेवकों को इस्थापना दिवस पर शुप काम लाए दी आज देश भर में विजया दश्मी का पर मनाया जा रहा है पीम मोदी और राश्रपती ने बधाई दी UK के CM योगी आदिश्यनात ने लोगों को दशेहरे की बधाई दी सुख और शान्ती की काम लाए दी मुंबई में शिव सेना की आज दशेहरा रहली है एंडिय में बने रहने को लेकर उधफठा करें बड़ा एलान कर सकते हैं मुंबई में रेलवे स्टेशन पर हुए हाथसे में घायल लोगों से मिले CM देवेंदर परणवीस घायलों का हाल चाल भी जाना CM पर्णवीस ने हाथसे में मरने वालों के लिए दुख जबाया रेलवे को हर संभव मदद का फरूर सादिया मुंबई पुलिस ने हाथसे की जाट शुरू कर दी दादर थाटे में एक्सिडेंटल डेथ रिपोर्ट दर्ट सीसी टीवी फुटेज और चश्मदीतों की मदद ली जा रही है कल मुंबई के एलफिंस्टन रोड स्टेशन के फोटोवर ब्रिज पर ढगदर की वज़े से 22 लोगों की मौत हुई थी हाथसे में 49 लोग खाल भी हुए थे नहीं रहे जानेवाने आक्टर टॉम ओल्टर 66 साल की उम्र में आखरी सासली काफी वक्त से कैंसर से प्रियल थे टॉम ओल्टर ने 10 साल तक स्पोर्ट जोर्नलिजम भी किया सटन तिंदूलकर का इंटर्व्यू लेने वाले पहले पत्रकार थे 2008 में पदम श्रीस दे भी नवाजा गया पियम मोदी ने टॉम ओल्टर की नदन पर दुचताया उनके फिल्म और कला के शित्र में योगदान को याद किया आज सियाचन वेस कैम जाएंगी रक्षमंत्री निर्मला सीता रमन आमी कमांडर्स के साथ बैठा करेंगी लगदाख में लाइन आफ आक्चिल कंट्रोल का भी जायसा लेंगी कुल्बूशन जादव के बदले आतंकी को छोड़ने के प्रस्ताग को भारस ने बे बुनियाद बताया पाक विदेश मंत्री के दावे को जूटा बताया जीनी उसकी खबर का असर हुआ भारस सरकार ने मियानमार में हिंदूों की कबर पर चुक्पी तोड़ दी कहा अपराद में शामिल किसी को भी बक्षा नहीं जाएगा विदेश मंत्राले के प्रवक्तार अवीश कुमार ने कहा आम नागरिकों के खिलाफ किसी भी आतंक की वारदात को बरदाश्त नहीं किया जा सकता है औरिसा के जैपोर में ब्रिटिश काल के हजारों बुलिट्स मिले हैं टौाले तांग की सफाई के दौरान ये गोडियां देखें राजस्तान के जुज़ों में सरक हादसा हुआ दो युबकों की मौत चार घायल कारको ट्रक्टर ट्रॉली ने टक कर मारती थी बेहाद की पूनिया में बाइक चूर गिरो का परदा फास चार मूर्टर साइकल परामत हुई छे बदमाश भी पकले गए आज दिल्ली में मूर्टी विसरजन को देखते हुए सुरक्षा के पुक्ता इंतिजाम यमुना की तटपर विसरजन की खास विवस्था दिल्ली में कुल साथ घाटों पर मूर्टी विसरजन किया जाएगा आईटियो यमुना बाजार मयूर बिहार मुख्य अलाके हैं दो पहर एक बज़े से दिल्ली के मंदिर मार्क पंचकुया रोज खनाट प्लेस जाम जैसे हालात हो सकते हैं मिन्ट और उर्दीन दयाल उपाद्याय मार्क पर भी जाम लग सकता है मूर्टी विसरजन को देखते हुए कालंदी कुछ मार्क बन रहेगा नॉइडा से दिल्ली जाने के लिए डिन्दी का इस्तमाल आप कर सकते हैं दो पहर दो बज़े से शाम आट बज़े तक राजगाट से लेकर बस अड़े तक जाम की संभावना है दशेहरे के छुट्टियों के चलते एस्विया ने मुबाइल एटियम का इंतिजाम किया है दस भीड़ वाले पंडालों में एटियम लगाए गए मुंबाइ के प्राइविट स्कूल में छात्र की पिटाई, शिकायत के बाद आरोपी टीचर गिरफतार, पिटाई के बाद बेहोश होने की शिकारी इटावा में छात्रा की हत्या, रेप की कोशिश में नाकाम रहने पर वारदात को अंज्राम दिया, आरोपी की तलाश जारी है सहारनपुर में खेत में लटका मिला पश्मन साल की व्यक्ति का श्रव, हत्या के बाद श्रव को पेड़ पर लटकाने का श्रव हिमाचल प्रदेश के चंबा में बालिका देख भाल, केंद्र में बच्चियों से छेरखानी का आरोप टाइपिस्ट कुक और सफाई करंचार हर्याना के धर्जन में यवक की बूली मारकर हत्या, परिवार की शिकायत के बाद पतनी, दो रिष्टदारों के खिलाफ के इस्तर, बिहार के गुपाल गंज में देश साल की यवती की हत्या, लडकी से रेप की भी आशनका है, बिहार के भोजपुर में पंचार प्रमुक क तीन एक सिटी मिडिया पहले ही सिरीज जीट चुकी है, मध्य तरदेश की मंसौर में रावण का 71 फीट उचा पुतला तयार किया गया, मेगनात और कुमकंड के पुतले बेक 41 फीट के होंगे, देहन के वक्त एक लाख लोगों के पहुँचने की उमीद है, राची में दू तो वाब बीद से अभियान की शुरबात की